Hello everyone, welcome back to my channel SBM political science. और आज हम पढ़ने वाले हैं दादा भाई नौरोजी को। दादा भाई नौरोजी भारत के एक महान व्यक्तित्व हैं, जिनका योगदान कांग्रेस की स्थापना में है और भारतीय स्वाधीनता आंदोलन में जिनका बहुत बड़ा योगदान है। वो एक ऐसा चेहरा है जिनको सदैव याद रखा जाएगा। इन्होंने राजनीति पर भी अपने विचार व्यक्त किए हैं और भारत की राजनीति और भारत की जो अर्थव्यवस्था है उस पर इनके विचार हैं वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिससे हम प्रेरणा ले सकते हैं। इन्होंने भारत की गरीबी और दरिद्रता पर बहुत ज़्यादा लिखा है। इन्होंने सही विश्लेषण किया है वैज्ञानिक आधार पर कि भारत जो एक सोने की चिड़िया हुआ करता था वो इतना गरीब देश कैसे हो गया और उसकी प्रशासनिक, राजनीतिक, सामाजिक जो स्थिति है वो ख़राब कैसे हुई। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे दादा भाई नौरोजी के जीवन परिचय को। इनको भारत का पितामह भी कहा जाता है, grand old man of India ये उपाधि दी गई थी इनको, जो एक किसी भी व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। इनका जन्म बम्बई के पारसी परिवार में हुआ था और 4 सितंबर 1825 को हुआ था। बम्बई में पारसी परिवार में ये जन्मे थे, यानी कि ये एक अल्पसंख्यक समुदाय से थे। इनकी शिक्षा बम्बई के एल्फिंस्टन कॉलेज से हुई थी, यानी कि ये एल्फिंस्टन कॉलेज में पढ़े। इनका मन था कि ये विदेश जाए पढ़ने के लिए, लेकिन इनके परिवार रूढ़िवादी थे तो पारिवारिक वजह से ये विदेश नहीं गए। 1850 में ये इसी एल्फिंस्टन कॉलेज में एक अध्यापक बन गए और ये प्रथम भारतीय थे जो इस कॉलेज में टीचर बने थे। ये अंक गणित और प्राकृतिक विज्ञान के अध्यापक थे। अठारह में इन्होंने बम्बई एसोसिएशन की स्थापना की। इनमें से क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, डेट याद रखने के लिए ये इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले कि इनका जन्म 1825 में हुआ था। उसके बाद अठारह में अंक गणित और प्राकृतिक विज्ञान के अध्यापक नियुक्त हुए एल्फिंस्टन कॉलेज में, जिस कॉलेज में पढ़े थे उसी में टीचर बन गए। उसके बाद अठारह में इन्होंने बम्बई एसोसिएशन की स्थापना की और अठारह में इन्होंने कॉलेज में जो टीचर थे इन्होंने त्याग पत्र दे दिया, यानी कि टीचर के पद से, अध्यापक के पद से इन्होंने त्याग पत्र दे दिया। और पारसी समुदाय की एक कंपनी थी केमा एंड सन्स, इंग्लैंड में थी ये, और इसके सॉरी इसमें काम करने के लिए ये इंग्लैंड चले गए थे। अठारह सौ सड़सठ में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की लंदन में, और उसके बाद अठारह सौ उनहत्तर में इन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की एक शाखा की स्थापना की बम्बई में। अठारह में बड़ौदा रियासत के ये दीवान नियुक्त किए गए। दीवान एक मंत्री की तरह होता था। बड़ौदा रियासत में ये दीवान बने अठारह में। उसके एक साल बाद अठारह में ये बम्बई कॉरपोरेशन के सदस्य बने और उसके 10 साल बाद अठारह में बम्बई प्रांतीय व्यवस्थापिका परिषद के ये अतिरिक्त सदस्य बने थे। अठारह सौ बानवे इंग्लैंड में चुनाव हुए थे हाउस ऑफ़ कॉमन्स के सदस्यों के चुनाव हुए थे, जहाँ इन्होंने चुनाव लड़ा और फिर समरी से ये सदस्य बने थे। अठारह में एक कमीशन आया, वेल्बी कमीशन, जो वित्त और व्यय से संबंधित था। इसके समक्ष इन्होंने अपनी सिफारिशें प्रस्तुत की भारत की समस्याओं को लेकर। और सबसे महत्वपूर्ण ये तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। कांग्रेस अधिवेशन तीन, पहला अठारह सौ छियासी का कलकत्ता अधिवेशन, अठारह सौ तिरानवे का लाहौर अधिवेशन 1906 का कलकत्ता अधिवेशन, इन तीनों की इन्होंने अध्यक्षता की थी। उसके बाद ये है कि इन्होंने स्वदेशी स्वराज इन पर बल दिया। स्वदेशी शब्द दादा भाई नौरोजी की ही देन है और ये वैधानिक आंदोलन के पक्षपाती थे, यानी कि ये वैधानिक तरीकों से स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहते थे या स्वराज प्राप्त करना चाहते चाहते थे। ये क्रांतिकारी नहीं थे। इन्होंने स्वशासन पर जोर दिया, लेकिन इनका मानना था कि ब्रिटिश शासन के अधीन ही स्वशासन हो। 30 जून 1917 को मुंबई में इनकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन इनको आज भी याद किया जाता है क्योंकि इनका योगदान बहुत महत्वपूर्ण है। इनकी दो किताबें हैं, poverty and un British rule in India 1901 में आई ये बुक सबसे महत्वपूर्ण बुक है। इनकी एक बुक और है, पॉवर्टी इन इंडिया अठारह में आई। इसमें इन्होंने बताया कि भारत में गरीबी का क्या स्तर है। उनके अनुसार भारत में बीस रुपये प्रति व्यक्ति आय हैं और ब्रिटिश लोग हैं वो केवल धन का शोषण करने के लिए आए हैं और वो धन को यहाँ से बाहर ले जा रहे हैं अपने देश और ये धन का शोषण कर रहे हैं और लोगों को यानी कि भारत के जो लोग हैं वो गरीब होते जा रहे हैं। और इनकी book poverty and un British rule India में इन्होंने निर्गम सिद्धांत प्रतिपादित किया है और अर्थशास्त्र का विश्लेषण किया है। भारतीय अर्थशास्त्र की जो अन्य विचारकों ने जिस दृष्टि से भारतीय अर्थशास्त्र को समझाया, उसकी अर्थव्यवस्था की जो कमियाँ थी या उसकी जो अच्छाइयाँ थी उसको समझाया, उन्होंने इसको नहीं सिवाय इन्होंने अपने तर्क के आधार पर अर्थशास्त्र को समझाया और इसी के साथ इन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद की भी व्याख्या की है। इन्होंने अपनी रचना में सांख्य की पद्धति का वर्णन किया है और ब्रिटिश लोगों ने जो शोषण किया है भारत का, नैतिक शोषण हो या आर्थिक शोषण हो, उसका भी इन्होंने वर्णन किया है। तो ये किताब बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है और इनमें ये जो इन्होंने जो लिखा है वो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है।
अब हम पढ़ेंगे दादा भाई नौरोजी के आर्थिक विचार क्या हैं, जो इन्होंने अपनी book poverty and un British rule in India 1901 में दिए हैं। तो इनके अनुसार भारत की गरीबी व दरिद्रता का क्या कारण है, ये इन्होंने इस किताब में बताया है। तो इन्होंने भारत की गरीबी और दरिद्रता का इन्होंने सही चित्रण किया है कि यानी कि इन्होंने जिस तरह से समझाया है उस तरह से किसी ने सोचा भी नहीं कि ये इस तरह से इसको कैसे इसको शोषित किया जा रहा है ब्रिटिश लोगों द्वारा, या फिर कैसे भारत एक गरीब देश बनता जा रहा है। भारत की आर्थिक दशा का इस, इन्होंने विश्लेषण किया है वैज्ञानिक आधार पर, और राजनीतिक परिस्थितियों का इन्होंने तार्किक विवेचन किया है। और ये दोनों तर्क इन्होंने अपनी ये जो बुक है 1901 वाली poverty and un British rule India, इसमें इन्होंने समझाया है। एक तो भारत की जो आर्थिक दशा है वो क्यों खराब होती जा रही है, और दूसरी जो राजनीतिक परिस्थितियां हैं उनके तर्क के आधार पर उन्होंने विवेचना की है। इसका कारण इन्होंने आर्थिक शोषण का कारण बताया है। भारत सॉरी ब्रिटिश शासन की अप्राकृतिक वित्तीय तथा आर्थिक नीति, जो ब्रिटिश शासन है उसकी जो अप्राकृतिक वित्तीय और आर्थिक नीति है, इनकी उनकी जो नियम है जिस तरह से वो वित्त के वित्त और अर्थ के साथ जिस सॉरी अर्थ के साथ ये नीतियाँ बनाते हैं, लागू करते हैं, वो किस तरह से अप्राकृतिक है। और यही कारण है कि भारत एक गरीब देश बन गया। जो एक सोने की चिड़िया हुआ करता था, भारत एक संपन्न देश था। अगर ब्रिटिश ब्रिटिश लोग अपने देश में जिस तरह की नीतियाँ बनाते हैं, अगर वैसी ही नीतियाँ भारत में लागू करें तो भारत दूसरा इंग्लैंड बन जाएगा, ऐसा इनका मानना था। इन्होंने कहा कि जो ब्रिटिश लोग वो धन का निर्गम करते हैं, यानी कि यहाँ आते हैं ब्रिटिश लोग और फिर यहाँ से धन ले जाते हैं अपने देश और फिर वहाँ वहाँ से वापस पूंजी के रूप में लाते हैं और यहाँ व्यापार करते हैं, फिर यहाँ से लोगों का शोषण करते हैं और फिर वापस धन अपने देश ले जाते हैं। इसलिए इंग्लैंड अमीर होता जा रहा है और भारत गरीब होता जाता है। इन्होंने कई कारण बताए कि जैसे पेंशन है, जैसे ब्रिटिश कर्मचारी हैं उनकी पेंशन वो भी भारत की भारत के पैसों से दी जाती है। जो युद्ध कार्यालय होते हैं उनके भुगतान भी भारत के पैसों से, जो सेना ब्रिटिश लोगों ने जो सेना तैनात कर रखी है उसका भी खर्चा भारत भारत उठाता है, यानी कि भारत के पैसे है वो भी। और जो सरकार है, जो इंग्लैंड में भारत के लोग कर्मचारी हैं जो भारत पर शासन करते हैं, या जो जो इंग्लैंड के कर्मचारी या भारत में जो सरकार पे काम करते हैं उनका भुगतान भी भारत के धन से किया जाता है, भारत के खजाने से किया जाता है। तो व्यापारियों द्वारा जो स्वदेश रकम भेजी जाती है वो भी एक धन के निर्गम का बहुत बड़ा कारण है। यानी कि इन्होंने कई कारण गिनाए कि किस तरह ब्रिटिश शासन में भारतीय धन का निर्गम हो रहा है, यहाँ से धन बाहर चला जा रहा है, पैसे जो भी है वो बाहर जा रहे हैं, इसलिए भारत में पूंजी का संचय नहीं हो पाता और भारत गरीब होता जा रहा है। इन्होंने इसके अलावा इन्होंने नैतिक निर्गम की भी बात की। इन्होंने कहा कि जो भारतीय ब्रिटिश लोग हैं वो भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त नहीं करते हैं, वो सिर्फ चपरासी या फिर बहुत ही छोटे पद है बाबू ऐसे पदों पर नियुक्त करते हैं और उच्च पदों पर केवल ब्रिटिश लोग ही शासन करते हैं। इसलिए जो भारतीय लोग हैं उनमें हीनता की भावना आ जाती है, उनकी गरिमा मर जाती है, उनकी गरिमा की भावना है वो कम हो जाती है और उनमें बुद्धि का भी विकास नहीं हो पाता क्योंकि उन्हें अनुभव ही नहीं होता है किसी भी बात का। और जो धन है और बुद्धि के साथ साथ धन भी चला जाता है, लोग गरीब होते हैं तो इसलिए वो कोई अच्छा काम कर भी नहीं सकते और इसी कारण अनुभविक लोगों को भी कमी हो जाती है क्योंकि लोग यहाँ आते हैं, ब्रिटिश लोग काम करते हैं, सीखते हैं और फिर वापस अपने देश चले जाते हैं। तो ये नैतिक निर्गम यानी बुद्धि का भी निर्गम हो रहा है। इसीलिए इन्होंने ब्रिटिश लोगों को सबसे बुरे विदेशी कहा है क्योंकि ये धन और बुद्धि दोनों यहाँ से लेके जा रहे हैं। क्योंकि इससे पहले जो भी लोग आए थे बाहर से शासन करने के लिए वो यहीं बस गए, तो धन बुद्धि सब कुछ ही हमारे देश में ही रह गया। लेकिन ये जो ब्रिटिश लोग हैं ये यहाँ से सब कुछ लेके अपने देश वापस चले जाते हैं, इसीलिए ये सबसे बुरे विदेशी हुए। इसके अलावा इन दोनों आर्थिक और नैतिक निर्गम के निर्गम से छुटकारा पाने के लिए इन्होंने सुझाव दिया कि जो ब्रिटिश सरकार है वो अपने खर्चे खुद उठाए, यानी इंग्लैंड के खजाने से उनके खर्चे दिए जाए और जो उच्च पद है उन पर भारतीयों की नियुक्ति। इन दो बातों पर उन्होंने बहुत जोर दिया था कि जो खर्चा खुद उठाओ और उच्च पद है उस पर भारतीयों की नियुक्ति करो। इस थ्योरी को ड्रेन थ्योरी भी कहा जाता है। इसके बाद है इनका सामाजिक दर्शन। दादा भाई नौरोजी का सामाजिक दर्शन ज़्यादा विस्तृत नहीं है क्योंकि ये पहले तो विदेश में प्रवास करते थे और दूसरा है कि ये पारसी अल्पसंख्यक थे, तो ये अल्पसंख्यक थे इसलिए किसी बहुसंख्यक लोगों को ये कोई प्रवचन देना या सिखाना या फिर उनको समझाना इनके कैसे भी समझ सकते हैं कि इन्होंने नहीं किया। इन्होंने नारी शिक्षा पर जोर दिया, मद्यपान निषेध पर जोर दिया और विधवा विवाह के प्रचार में भी इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, यानी कि इनका समर्थन करते थे विधवा विवाह का, नारी शिक्षा का, शराब के विरोधी थे और इन्होंने कुरीतियों और जो बुरे रीति रिवाज है उनको भी ख़त्म करने का प्रयास किया। इसीलिए इन कुरीतियों को मिटाने के लिए इन्होंने बम्बई एसोसिएशन और पारसी जिम्नेजियम जैसे संगठनों की भी स्थापना की। उसके बाद आता है राजनीतिक दर्शन। दादा भाई नौरोजी का राजनीतिक दर्शन बहुत ही यूनिक है। इन्होंने अपने अपनी समझ से कई ऐसे विचार प्रस्तुत किए जो किसी और ने नहीं किए। ये उदारवादी थे, नरम दल के सदस्य थे, यानी कि ये नरम दल और उदारवादी धारणाओं, मितवादी धारणाओं, इन सब में विश्वास रखते थे। ये ब्रिटिश शासन के समर्थक थे शुरू में, लेकिन बाद में इनका माइंड भी थोड़ा चेंज हो गया था। ये प्रार्थना और याचिका को बुरा नहीं मानते। ये कहती प्रार्थना कर रहे अगर हम किसी ब्रिटिश लोगों के सामने जाके, तो हम इसका मतलब ये नहीं है कि हम भीख मांग रहे हैं, हम अपने हक मांग रहे हैं, ये कोई भीख नहीं है, तो ये गलत नहीं है, ये इसमें।
ऐसा करने में विश्वास करते थे। इन्होंने राजनीतिक सत्ता के नैतिक आधार का पोषण किया, यानी कि ये नैतिक आधार पर जोर देते थे, यानी न्याय और जो ब्रिटिश लोग हैं वो अपने शासन में न्याय रखें और नैतिक बल, विश्वास, इन सब पे विश्वास रखेंगे तो वो शासन कर पाएंगे अच्छा। और राजनीतिक सत्ता ऐसी होनी चाहिए कि उसमें नैतिकता हो, न्याय हो, विश्वास हो। अगर ये सब है तो ही एक सत्ता शासन कर सकती है, वरना वो नष्ट हो जाएगी। इनका ऐसा मानना था। इन्होंने ब्रिटिश चरित्र और न्यायप्रियता में विश्वास किया, यानी कि इनका मानना था कि जो ब्रिटिश लोग हैं वो बहुत अच्छे हैं और भारत को एक बहुत ही अच्छा राज्य बना सकते हैं, भारत के लोगों का विकास कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी कमी है उसको ख़त्म करके भारत को ऊंचाइयों पर ले जा सकते हैं। वो ब्रिटिश लोगों के चरित्र को बहुत अच्छा मानते थे। वो मानते थे कि ब्रिटिश लोग न्याय करेंगे भारत के भारत के साथ, गलत नहीं कर सकते। इसी के साथ उन्होंने ब्रिटिश लोकमत को जागृत करने का प्रयत्न किया कि भारत और ब्रिटिश सभी लोग मिलकर सहयोग से आगे बढ़ सकते हैं, काम कर सकते हैं। इन्होंने उपनिवेशवाद की निरंकुशता पर प्रहार किया, क्योंकि धीरे धीरे इनके विचार चेंज हो रहे थे तो उन ब्रिटिश लोगों को लोगों का जो शासन है इनको निरंकुश लगने लगा था कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर उन्होंने निरंकुशता पर भी प्रहार किया और कहा कि ब्रिटिश लोग जिस तरह से यहाँ शोषण कर रहे हैं तो अगर ये ब्रिटिश लोग एक आ, आ, ब्रिटिश इंसान है यहाँ से जो सीख के जाएगा वही अपने देश में भी लागू करेगा तो वहाँ का चरित्र भी खराब होगा और फिर वहाँ भी प्रभावित होंगे प्रशासन हो या राजनीति हो कुछ भी। इसलिए इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए इन्होंने निरंकुशता को कम करने या फिर उस पर प्रहार किया कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए, प्रकृति के विरुद्ध आचरण नहीं करना चाहिए और उपनिवेशवाद की नैतिक जो बुराई है उनको ख़त्म किया जाना चाहिए। समाजवादी आग्रह, यानी कि एक ब्रिटिश समाजवादी विचारक थे या ब्रिटिश सदस्य थे हिंडमैन, ये इनके करीबी थे और इन्होंने समाजवाद को सपोर्ट किया था। इनका मानना था कि समाज समाजवादी हैं वो हमारी मदद कर रहे हैं, हमें एक पक्षीय नहीं होना चाहिए, हम समाजवाद को भी सपोर्ट कर सकते हैं। इन्होंने एम्स्टर्डम में आयोजित विश्व समाजवादी सम्मेलन में भी भाग लिया था। संवैधानिक और शांतिपूर्ण साधनों को ये सपोर्ट करते थे। इनका मानना था कि क्रांतिकारी तरीके से या फिर हिंसक तरीके से हम किसी भी समस्या का हल नहीं निकाल सकते, इसलिए हमें संवैधानिक तरीकों को अपनाना चाहिए, शांतिपूर्ण तरीकों को अपनाना चाहिए। शांतिपूर्ण यानी कि जैसे प्रार्थना करो, याचिका करो, यानी उदारवादी थे ये और नरम दल के सदस्य थे, इसलिए ये शांति चाहते थे, ये हिंसात्मक नहीं थे। और इसी के साथ इन्होंने देसी रजवाड़ों के महत्व को भी स्वीकारा।
इन्हों, इनका मानना था कि अगर हम देसी रजवाड़ों को नहीं स्वीकारेंगे, उनके महत्व को नहीं समझेंगे, तो हम एक बहुत बड़े हिस्से को अलग कर देंगे और उससे हमारा ही नुकसान होगा। इसलिए हमें देसी रजवाड़ों के जो राजा है, जो सदस्य है, जो भी रियासतें हैं, उनको भी महत्व देना होगा। इस प्रकार इनसे ये समझ आता है कि ये ब्रिटिश शासन के भक्त थे, ये ब्रिटिश शासन को अच्छा मानते थे, लेकिन धीरे-धीरे इनके विचारों में भी परिवर्तन आ गया, क्योंकि ये पहले तो ब्रिटिश शासन को वरदान मानते थे और इसका ये प्रूफ है कि 1886 में एक इन्होंने भाषण दिया था जिसमें इन्होंने ब्रिटिश शासन के प्रति पूर्ण निष्ठा एवं भक्ति भक्ति जाहिर की थी। लेकिन 20वीं शताब्दी में इनके विचारों में बदलाव आ गया और 18 मार्च और 1904 में इन्होंने भारत में कुशासन विषय पर एक भाषण दिया था जिसमें स्वशासन की मांग की थी, यानी कि ब्रिटिश शासन के अधीन इन्होंने स्वशासन की मांग की थी और उसमें इन्होंने ये दर्शाया कि वो ब्रिटिश शासन के प्रति अब जिनके उनके विचार हैं वो बदल गए हैं। 1906 में कलकत्ता में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसमें स्वराज की मांग की गई और ये स्वराज सब दादा भाई नौरोजी की ही then है। इसमें इन्होंने तीन बातों पर जोर दिया कि लोक सेवा में भारतीयों को शामिल किया जाए और अधिकाधिक प्रतिनिधित्व हो, जिससे कि यहाँ पर भी लोग अपने विधान परिषदों को स्थापना कर सके और न्याय एवं औचित्यपूर्ण आर्थिक संबंध हो भारत और ब्रिटिश लोगों के मध्य, यानी कि ब्रिटेन के मध्य। इस प्रकार ये लोक सेवा में भारतीयों को शामिल करना चाहते थे, क्योंकि इनका मानना था कि अगर भारत में जो लोक सेवाएं हैं उनमें अगर भारतीयों को शामिल नहीं करें तो उसी तरह इंग्लैंड में इंग्लैंड के लोग हैं उनको भी शामिल नहीं करें तो बात बराबर की होती है। इसलिए वहाँ अगर वहाँ पे इंग्लैंड के लोग शामिल हो तो यहाँ भारत में भी भारत के लोगों को शामिल करना चाहिए। और अधिकाधिक प्रतिनिधि यानी कि भारत के जो लोग हैं उनको उच्च पदों पर अधिक से अधिक प्रतिनिधित्व दिया जाए, उस सरकार में शामिल किया जाए, जिससे कि यहाँ भी शासन व्यवस्था या जो सरकार है उसमें लोग अपने प्रतिनिधित्व कर सके और विधान परिषदों की स्थापना कर सके। न्याय एवं औचित्यपूर्ण आर्थिक संबंध चाहते थे ये भारत और ब्रिटेन के मध्य, क्योंकि इससे भारत गरीब नहीं बनेगा और यहाँ भी नैतिक और आर्थिक निर्गम को रोका जा सकेगा। इस प्रकार इन्होंने संवैधानिक सुधारों की आवश्यकता पर बल दिया और भारत के जो शोषण है, शोषणकारी नीतियाँ उनको ख़त्म करने की मांग थी इनकी। इनका मूल्यांकन करें तो इनको भारत का पितामह कहा जाता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि ये बहुत महान व्यक्तित्व थे। इन्होंने स्वराज शब्द दिया और सद्भावना पर ये आधारित नियम या जो शासन ये चाहते थे। ये स्वदेशी चीज़ों पर बल देते थे, उन्होंने विदेशी चीज़ों के बहिष्कार की भी बात की। ये क्रांतिकारी व हिंसात्मक नहीं थे, ये उदारवादी और नरम दल के सदस्य थे। इनकी जीवनी लिखी है आर ए मसानी ने, the grand old man of India 1940 sorry 1939 में।
इस प्रकार दादाभाई नौरोजी पर ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें मैंने आपको बताई। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिन पे क्वेश्चन बनते हैं और लेकिन इसमें से भी काफ़ी क्वेश्चन आने की संभावना है। और इसी के साथ मैं अपना ये लेक्चर पूरा करती हूँ। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you so much.